आज हम सावरकर जी का जो हिंदुत्व का दर्शन है उसके बारे में चर्चा करेंगे। हिंदुत्व की दर्शन की उनकी जो एक किताब है और ये इसको पूरा पढ़ा है, इसी के अंदर का जो भाव है, तथ्य है, वो मैं आपके सामने रखूंगा। साथ ही हिंदुत्व का दर्शन जो विनायक दामोदर सावरकर जी ने लिखा है, इसकी एक परिस्थिति को थोड़ा सा ध्यान रखना है। हमने इसके पहले जो वीडियो बनाए हैं वो सारे वीडियो यदि आपने सुन लिए होंगे तो आप शायद उस परिस्थिति को समझ गए होंगे। यदि आपने पीछे के वीडियो नहीं सुने हैं तो आपसे मेरा विनम्र अपील है, उन वीडियो को जरूर सुन लें। ये जो समय था जब सावरकर जी ने हिंदुत्व का दर्शन लिखा, आज़ादी का आंदोलन चल रहा था। सावरकर जी जेल में थे, अंडमान निकोबार की जेल में थे। 2011 में काला पानी की सज़ा उनको हुई थी। फाइनली सावरकर जी ने माफीनामा लिखे और 1921 में अंग्रेजों ने रिहा किया। रत्नागिरी में उनको नज़रबंद किया गया था। उसी नज़रबंद के समय में सावरकर जी ने ये हिंदुत्व का दर्शन लिखा। इस समय तक सावरकर जी और हिंदू राष्ट्र का जो क्रांतिकारी आंदोलन था वो आज़ादी के आंदोलन की लड़ाई से बाहर हो गया था। साथ में इनको ये समझ में आ गया था कि अब जो है देश आज़ाद होने वाला है और इस देश की आज़ादी के साथ में अब हिंदू राष्ट्र बनाने का जो पुख्ता एक विचारधारा है उसको लाना पड़ेगा। इस समय तक हिंदू राष्ट्र की धारा जो थी उन लोगों के पास में कोई पुख्ता एक देश को बांधने का कोई विचार नहीं था। उसके लिए सावरकर जी ने हिंदुत्व का दर्शन को बनाया। 1925 में हिंदुत्व के इसी दर्शन को लागू करने के उद्देश्य से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का गठन किया जाता है। गुरु गोलवलकर इस पूरे जो सावरकर जी का हिंदुत्व का दर्शन का विचारधारा था इसको और विस्तारित रूप देते हैं और उन्नीस सौ अड़तीस उनतालीस में हम या हमारी राष्ट्रीयता की परिभाषा की एक किताब लिखते हैं, जिसके अंदर इस थ्योरी को और ही बहुत ही अच्छी तरीके से स्पष्ट करते हैं। उसके बाद से विचार नवनीत उनकी एक किताब आती है। बहुत सारे उनके जो अलग-अलग लेक्चर हैं, पूरी विचारधारा के तथ्य हैं, वो विचार नवनीत के अंदर हैं। इसलिए इस पूरी विचारधारा को गढ़ने का काम दो लोगों ने किया, सावरकर जी ने और गोलवलकर जी ने। इसलिए यह पूरी विचारधारा सावरकर जी और गोलवलकर जी के विचारों को मिलाकर के बनती है। अब हम हिंदुत्व के दर्शन की चर्चा शुरू करते हैं। सावरकर इस विचारधारा को जिस रूप में बनाए हैं, उसके जो आधार तत्व हैं, उसके जो बेसिक आधार हैं, जो मुख्य आधार हैं, उनको मैं आपके सामने रखूंगा। इस पूरी दर्शन का जो मुख्य जो थ्योरी है, राष्ट्र को बनाने के क्या आधार हैं, उनको समझाया गया है। उसके अलावा तीन इसमें मुख्य तरीके की थ्योरियां हैं।
पितृभूमि, मातृभूमि और पुण्यभूमि, ये पूरा दर्शन इन्हीं तीन थ्योरियों के सेंटर में रहता है और इन्हीं तीनों थ्योरी से वो इस पूरी राजनीति का इजाद करते हैं, इस पूरे दर्शन को गढ़ते हैं। इस बात को हमको अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। यानी जो राजनीति है उसका हिंदूकरण करना है। इसका अर्थ है कि ये नस्लीय चेतना की विचारधारा के हिसाब से इसको समाहित करना है, पूरी राजनीति को बनाना है। और दूसरा जो हिंदू का सैनिकीकरण, यानी हिंदुओं को इकट्ठा करके लड़ने के लिए तैयार करना है। अब इस समय तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बना नहीं था, इसी विचार से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बनाने का आधार बना। एक चीज और इसी के साथ स्थापित की कि जो धर्मांतरण, क्योंकि ये पूरा थ्योरी धर्म से जुड़ा हुआ है, इसलिए उन्होंने कहा कि धर्मांतरण जो है वो राष्ट्रांतरण है, यानी धर्म बदलना राष्ट्र को बदलना जैसा है। तो ये तीन मुख्य आधार हैं इस दर्शन के, जहां से सावरकर इस दर्शन को बनाने की, सोचने की शुरुआत करते हैं। और शुरुआत यहां से करते हैं कि नाम में क्या रखा, हिंदू शब्द का क्या मतलब है, ये नाम का जो ताकत होता है, शब्द का जो पावर होता है। जैसे हिंदू बोलते हैं तो हिंदू एक विराट बहुत सारे लोगों का समूह और हिंदू संस्कृति, धर्म, मंदिर, ये सब चीज़ें, बाबा, ये सब चीज़ें हिंदू बोलते ही ये सब उसकी परिधि के अंदर आ जाता है। इस तरीके से शब्द की एक विस्तारित परिभाषा को समझाते हैं और शब्द के अंदर जो ताकत है उसको एक्सप्लेन करते हैं। Hindutva और हिंदूवाद ये दोनों भिन्न हैं। Hindutva अलग है और हिंदूवाद अलग है। इसको क्या कैसे एक्सप्लेन करेंगे अभी मैं अपनी चर्चा में आपको समझाऊंगा। उसके बाद से हिंदू नाम की उत्पत्ति है, इसको थोड़ा सा समझना है साथियों। पूरी आर्यों की जो संस्कृति है इसको हिंदू कहते हैं, वो इसको हिंदू शब्द से उच्चारित करते हैं इस पूरी आर्यों की संस्कृति को, आर्यों की पूरी व्यवस्था को। तो सबसे पहले आर्य कहाँ पे आए? वो सिंधु नदी के पास। जो संस्कृत का सा है वो भारतीय प्राकृतिक भाषाओं में हा हो जाता है। इसलिए उन्होंने ये समझाया पूरी थ्योरियों में कि जो सिंधु है ना वही हिंदू है। इसमें ये समझाने की वो कोशिश करते हैं कि जो ये हिंदू शब्द है ये शब्द बहुत ही पुरातन से है। और वो ये कहते हैं कि सप्त सिंधु ये शब्द वेदों में आता है, ऋग्वेद में आता है, इसलिए वो कहते हैं कि सप्त सिंधु ये बहुत पुराना शब्द है। इस तरीके से इस पूरी चर्चा से वो सिंधु को हिंदू और सिंधु स्थान को हिंदू स्थान स्थापित करते हैं। इसके बाद से वो जो आर्यों का जो जो सिंधु नदी के पास लोग रहते थे, उनको वो हिंदू जाति कहते हैं। क्या कहते हैं? हिंदू जाति। यहाँ पर सावरकर जो जाति शब्द का उच्चारण करते हैं, वो पूरी आर्य संस्कृति के लिए करते हैं। हिंदू सबसे पुराना शब्द है, स्थापित करते हैं। उसके साथ में हिंदू एक जाति है, इसको स्थापित करते हैं। और हिंदू जाति को एक रक्त के सिद्धांत से स्थापित करते हैं। और इस जाति का रक्त का संबंध है, रक्त का संबंध, खून का संबंध है। इसलिए ये सारे लोग एक ही खून के संबंध में बंधे हुए हैं, एक ही रक्त संबंध में बंधे हुए हैं। कौन से लोग? हिंदू लोग, और इनकी एक ही जाति है। तीनों तत्व बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसी से इस पूरे दर्शन को वो बांधते हैं। इसलिए तीनों तत्वों को अपने दिमाग में अच्छी तरीके से रखना। अब इसके आगे वो समझाते हैं कि जो ये हिंदू जाति है, इस हिंदू जाति ने निरंतर विकास क्रम में उन्होंने एक भौगोलिक भाग को स्थापित किया। उन्होंने रक्त संबंधों को बनाकर एक नस्ल का इजाद किया और इस हिंदू जाति ने जीवन जीने की पद्धति का इजाद किया, जिसको उन्होंने धर्म कहा। और इस इस नस्ल ने निरंतर रीति रिवाजों से, परंपराओं से एक संस्कृति का इजाद किया और इस हिंदू जाति की आपस में चर्चा करने के लिए एक भाषा का इजाद हुआ। इस तरीके से वो पाँच तत्वों को अलग-अलग रूप में समझाते हैं, जिन पाँच तत्वों को गोलवलकर ने बहुत अच्छी तरीके से समझाया। उसके अंदर एक भौगोलिक भाग, एक नस्ल, एक धर्म, एक संस्कृति, एक भाषा। तो आगे चल के गोलवलकर ने कहा कि ये पाँच जो है तत्व हैं जो राष्ट्र बनाने के लिए लगते हैं। इस तरीके से इस हिंदू जाति ने इस पूरी व्यवस्था को विकास क्रम में पैदा किया। इस पूरी चर्चा से सावरकर जी ने क्या-क्या स्थापित कर लिया था कि हिंदू शब्द सबसे पुराना है, आर्यों की संस्कृति जो थी वो हिंदू थे। दूसरा, इन सारे हिंदुओं का रक्त एक था, इनके आपस में रक्त संबंध थे, इसलिए ये सारे एक जाति के थे, हिंदू जाति के थे। आगे वो समझाते कि जो ये हिंदू शब्द है, हिंदू जाति और हिंदू शब्द है, इसी से हिंदुत्व और हिंदू धर्म पैदा हुआ है। आगे वो समझाते हैं कि हिंदुत्व और हिंदू धर्म ये दोनों अलग अलग चीजें हैं, ये दोनों एक नहीं हैं। आगे हिंदूवाद भी कहते हैं, Hindutva और हिंदूवाद भी दोनों अलग अलग चीजें हैं। अब वो Hindutva को और हिंदू धर्म को अलग अलग कैसे कहते हैं, इस बात को समझना है। अब जो हिंदू जाति है, हिंदू जाति से Hindutva और हिंदू धर्म दोनों निकले हैं। जो हिंदू हैं उनकी निरंतर विकास से, निरंतर परंपराओं से कई तरीके की धाराएँ निकली हैं, कई तरीके के पंथ निकले हैं, संप्रदाय निकले हैं, कई तरीके के लोग निकले हैं, जिसमें आस्तिक, नास्तिक, पंथ, संप्रदाय, जैसे बौद्ध दर्शन, महावीर का दर्शन, सिख दर्शन, ये सारे जो दर्शन विकास क्रम में निकले हैं, ये सब Hindutva की छतरी के नीचे है। तो Hindutva की छतरी के नीचे जितने भी लोग हैं वो कौन है? वो हिंदू हैं। और इन सबके अंदर हिंदू नस्ल का रक्त जो है प्रभावित हो रहा है, समझ गए? यानी सिखों के अंदर भी, बौद्धों के अंदर भी, आस्तिकों नास्तिकों के अंदर भी, सबके अंदर उस हिंदू नस्ल का रक्त प्रभावित हो रहा है, जो सब Hindutva की छतरी के नीचे आते हैं। और इस छतरी के अंदर सभी तरीके के भारतीय दर्शन के उत्पन्न धर्म, पंथ, संप्रदाय को उस छतरी के नीचे लाते हैं। तो इस तरीके से हिंदू से Hindutva को पैदा करते हैं और Hindutva के अंदर ही एक हिंदू धर्म एक छोटा हिस्सा है। तो Hindutva की छतरी के नीचे चारों धर्म हैं ये, इसलिए Hindutva की छतरी और हिंदू धर्म दो अलग-अलग चीजें हैं। इसको बहुत ही ताकत से वो समझाने की कोशिश करते हैं। इस तरीके से वो Hindutva के शब्द को पैदा करते हैं, Hindutva की छतरी को पैदा करते हैं और उसके नीचे हिंदू धर्म को रखते हैं। इसलिए प्रमुख क्या है इस विचारधारा में? वो हिंदू जाति है, हिंदू जाति है, हिंदू नस्ल है। आर्यों को बारे में बार बार समझना कि आर्यों को वो क्या कहते हैं, हिंदू कह देते हैं। आर्यों को दो तरीके से स्थापित करते हैं। आर्य को भी एक अलग नस्ल के रूप में स्थापित करते हैं कि आर्य एक मुख्य नस्ल है, जिस नस्ल ने हिंदू जाति को पैदा किया, वो आर्य नस्ल को बाद में क्या कहते हैं, हिंदू जाति, हिंदू नस्ल कहते हैं। तो बाकी की जो धाराएँ, पंथ, संप्रदाय, धर्म, जो अलग-अलग चीजें पैदा हुई हैं, वो हिंदू जाति से पैदा हुई हैं। तो हिंदू जाति की मूल नस्ल कौन है? वो आर्य है।
इस तरीके से इस पूरी जो संस्कृति है, पूरा विचार है Hindutva का, उसका मूल स्रोत वो आर्यों की संस्कृति को बताते हैं। तो इस पूरी चर्चा से वो हिंदू, हिंदू स्थान को स्थापित करते हैं और फिर कहते हैं कि सभी हिंदू एक राष्ट्र हैं। राष्ट्र बनने का सिद्धांत कहां से चालू करते हैं? सभी हिंदू एक राष्ट्र हैं। आर्यों के बारे में वो पेज नंबर तेरह पर लिखते हैं, जो ये किताब है इसके पेज नंबर तेरह पर लिखा हुआ है, यह सप्त सिंधु नाम ही विश्व के सर्वाधिक प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद में पाया जाता है। वस्तुतः यह नाम समूचे वैदिक भारत का ही नाम था। आर्य लोग प्रारंभ से ही कृषि को सर्वश्रेष्ठ धंधा मानकर प्रधान वृत्ति के रूप में अपनाते आए। यह भी सुस्पष्ट तथ्य है कि आर्य जन कृषक ही थे, अतः वे स्वाभाविक रूप से ही इन सप्त सरताओं के परम भक्त बन गए थे और इसलिए सातों सरताएं ही उनके लिए अपनी राष्ट्रीय राष्ट्रीयता एवं संस्कृति के प्रतीक चिन्ह बन गई थीं। सावरकर भी स्वीकारते हैं कि आर्य बाहर से आए थे और उन्होंने यहाँ आकर के अपनी संस्कृति को स्थापित किया और ये एक अलग भूभाग है, ये भी ध्यान रखना, ये पूरे भारत में नहीं थे। इसलिए आर्यों और अनार्यों की थ्योरी में भी सावरकर आते हैं, आर्यों अनार्य भी कहते हैं वो। पेज नंबर अठारह पर समझाने की कोशिश करते हैं कि जो आर्य है उन्होंने कैसे आगे विकास किया, जिसकी अभिव्यक्ति करने वाले प्रतीक के रूप में यज्ञ की पावन अग्नि उनका पथ आलोकित कर रही थी। यह विशाल भूमिखंड सघन वनों से आच्छादित था। मानव बस्तियां तो कहीं-कहीं ही थीं। अतः इन हिंदू जनों ने वनों को काटकर कृषि क्षेत्र को विस्तृत बनाया, जनपदों और राज्यों की स्थापना हुई। इससे जो आर्य और अनार्य वाली थ्योरी है उसको भी पूरी तरीके से सावरकर स्वीकारते हैं। इस बात को अच्छी तरह ध्यान, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो अनार्य और आर्य की थ्योरी को स्वीकारते नहीं हैं। पेज नंबर अठारह और उन्नीस पर दोनों पर मिला के लिखते हैं, अतः हिंदुओं ने एक देश एक राष्ट्र की स्थापना जो पुनीत उद्देश्य निर्धारित किया था उसकी भौगोलिक भौगोलिक मर्यादा भी स्थापित हो गई। जब अयोध्या के महान प्रतापी राजकुमार राम ने अपनी विजय वाहिनी सहित लंका में प्रवेश किया तो उन्होंने हिमगिरी से महासागर पर्यंत संपूर्ण देश को एक छत्र के नीचे ले आने में सफलता प्राप्त ली।
जिस दिन विजय का अश्व बेरोक टोक अयोध्या में वापस लौटा तथा आदर्श नृपति रामचंद्र ने राज्य सिंहासन पर आरूढ़ होकर सार्वभौमिक राज्य का श्वेत छत्र लगाया, उस दिन केवल आर्यवंशी आर्यवंशी कह रहे, आर्यवंशी नरेशों ने ही नहीं, आर्यवंशी अपितु दक्षिण के हनुमान, सुग्रीव विभीषण सरी के राजाओं ने भी इस सार्वभौमित्व स्वीकार कर लिया। मतलब उनका, किसका, राम का या इस आर्यों की संस्कृति का सार्वभौमत्व स्वीकार कर लिया। अस्तुता वस्तुता वही दिन हमारी महान हिंदू जाति का वास्तविक जन्म दिवस है। वस्तुतः हमारा राष्ट्र दिवस था, जिस दिन आर्य और अनार्य दोनों परस्पर मिलकर एक राष्ट्र बन गए थे। इससे पहले पूर्वजनों ने जो प्रयास किए थे, उन सब का एकीकरण हुआ तथा राजनीतिक दृष्टि से भी उन प्रयासों को पूर्णता प्राप्त हुई। सबका एक ही लक्ष्य बना, सभी ने एक पताका को राष्ट्रध्वज के रूप में स्वीकार किया। उसके प्रयास भी समान हो गए, उनके प्रयास भी समान हो गए, जिनके लिए इसके पश्चात भी संततियों ने सतत संघर्ष की ज्वाला को धधकाए रखा और वे अपनी आत्माहुतियां चढ़ाती रहीं। ये जो लिखते हैं सावरकर, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। एक तो इसमें ये समझ आता है कि आर्य इस तरफ थे, अफगानिस्तान पाकिस्तान वाले इलाके में, दक्षिण पूरा भारत था, वहाँ अनार्य थे, वहाँ पे एक संस्कृति पहले से थी, जिस जिस संस्कृति के हिस्से को वो हनुमान सुग्रीव इनको बताते हैं। श्री लंका के विजय के बाद जो है फिर ये पूरा देश का एक राष्ट्र के रूप में बन जाता है। तो जो रामायण की परिकल्पना है उससे इस पूरी विचारधारा को बांधते हैं। रामायण में जो पूरा चित्रण है, रावण जो है सीता को चुरा ले गया था, इस पूरी चर्चा में जो असल में जो ये परिकल्पना थी पूरी राम की, ये पूरा एक आर्यों की संस्कृति को स्थापित करने का एक अभियान था, जिस अभियान के तहत आर्यों ने पूरे भारत देश पर कब्जा किया अनार्यों से युद्ध करके। और जो अनार्य थे उनको ये राक्षस कहते थे, और जो आर्य हैं उनको देवता कहते हैं, इनकी कथा कहानियां जो है। तो ये सब चीजें स्थापित होती हैं कि किस तरीके से आर्यों की संस्कृति ने हमारे देश की जो पूर्व से एक संस्कृति थी उसके ऊपर कब्जा किया। सेवन नंबर पेज पर मैं इसको पढ़ के सुना देता हूं। सिंधु स्थान कोई भूखंड मात्र ही नहीं था। सिंधु और सिंधु स्थान के अधिवासी भी वैदिक काल से ही सिंधु थे। इन पौराणिक श्लोकों में आर्य शब्द का तात्पर्य उन सभी लोगों से लिया गया है जो सिंधु नदी के इस पार एक जाति के अविभाज्य अंग बन गए थे।
वैदिक, अवैदिक, ब्राह्मण, चंडाल सभी का इसमें समावेश था। उस, उन सभी की एक जाति थी, एक ही संस्कृति, एक ही देश था और एक ही राजनीति। आर्य शब्द के अंदर सभी को, हिंदू जाति की संस्कृति को पूरी तरीके से उसमें जितने तरीके के वर्णाश्रम है, वर्ण व्यवस्था है, यानी चारों वर्णों को आर्य, आर्यों की जो शब्द है उसके अंदर लाते हैं कि आर्य और अनार्य ये अलग-अलग संस्कृतियां थीं। जब वो पूरा आर्यों ने एकीकरण किया, इसी समय वर्ण व्यवस्था बना। तो अनार्य थे उनको शूद्र की वर्ण में डाला इस वर्ण व्यवस्था के अंदर, ताकि वो हमेशा ब्राह्मणों की, क्षत्रियों की, यानी आर्यों की सेवा करते रहें। आर्य वो हिंदू राष्ट्र हैं। ये मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ, बयालीस नंबर पेज पर है। संन्यासी, आर्य समाजी, सिख तथा अन्य भी कपिता ऐसे संप्रदाय हैं जो चतुर्वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं करते, परंतु इतने मात्र से वे मलेच्छ अथवा विदेशी नहीं हो जाएंगे। परमात्मा ना करे कि ऐसा हो। उनका और हमारा रक्त एक है, जाति एक है, देश भी एक है और परम पिता परमात्मा तो एक है। इसकी अपेक्षा तो यह परिभाषा कहीं अधिक घनिष्ठ श्रेष्ठ है। हम सभी हिंदू बंधु बंधु हैं, हमारी जाति भी एक है, क्योंकि हम हम में समान पूर्वजों का ही रक्त संचारित होता है। हम सभी भारतीय संतति हैं। इस तरीके से वो सभी तरीके के जो लोग हैं उनको हिंदू छतरी के नीचे लेके आते हैं। 79 पेज पर वो रक्त की समानता के बारे में लिखते हैं, जो थ्योरियां मैं समझा चुका हूँ उसके बारे में लिखा है, ताकि आपको पूरी तरीके से स्पष्टता हो जाए एक सबूत के तौर पर। ये 79 पेज पे रक्त की समानता का बंधन, इसमें लिखते हैं, वे सभी एकमात्र भूमि को प्रेम करने की भावना से परस्पर आबद्ध हैं। कौन? हिंदू जाति। अपितु वे उनकी रक्त की समानता के बंधनों से भी एकता के सूत्र में आबद्ध हैं। वे एक राष्ट्र मात्र ही नहीं अपितु अपितु एक जाति भी हैं। सभी हिंदुओं की नसों में उसी प्रभावशाली शक्तिशाली जाति का पावन रक्त प्रभावित हो रहा है, जिसका उद्भव उन वैदिक पूर्वजों अर्थात सिंधुओं से हुआ। सिंधु कौन थे? सिंधु आर्य थे। आर्य फिर सिंधु, सिंधु को हो गया हिंदू, फिर हिंदू जाति हो गई। हिंदू जाति के अंदर से Hindutva निकला, हिंदू धर्म निकला।
इस सीक्वेंस को ध्यान रखना है। इसी नंबर पेज पे लिखते हैं कि ब्राह्मण से चंडाल पर्यंत संपूर्ण जाति में एक ही रक्त प्रभावित हो रहा है। अपनी किसी भी स्मृति पर सरसरी दृष्टि डालने मात्र से ही यह तथ्य स्पष्ट हो जाता है कि एक समय था जब हमारे समाज में अनुलोम और प्रतिलोम विवाह प्रचलित थे और आज जो जातियां हमारे समाज में मिलती हैं उनमें से अधिकांश का उद्भव भी इन्हीं विवाहों के परिणाम स्वरूप हुआ है। यदि किसी क्षत्रिय को किसी शूद्र नारी से कोई संतान उत्पन्न हो जाती है तो उसे उग्र जाति कहा जाता था। इस भांति यदि उग्रा से एक क्षत्रिय की संतान की उत्पत्ति होती तो, तो उसको सुपच में सम्मिलित कर दिया जाता था। ब्राह्मण माता और शूद्र पिता से उत्पन्न संतान चंडाल कही जाती थी। दो चीजें बहुत अच्छी तरीके से समझना है कि जाति व्यवस्था का जो चित्रण है वो दो तरीके का है। एक जाति इस रक्त के संबंधों से जाति पैदा हुई। मनुस्मृति में बहुत विस्तारित चित्रण है। चारों वर्णों में शुद्ध नस्ल ब्राह्मण है, दूसरी थोड़ा शुद्ध कह सकते हैं क्षत्रिय हैं, बाकी की नस्लें वैश्य और शूद्र ये शुद्ध नस्लें नहीं हैं वर्ण व्यवस्था, क्योंकि इसलिए सत्यापित होता कौन सा कि जो अनार्य थे उनको शूद्र बनाया, क्योंकि वो मानते थे कि ये नस्ल अलग है, इस नस्ल को ब्राह्मण नस्ल के साथ मिक्स नहीं करना। नस्ल का संबंध भी पुरुष से होता है, ये भी ध्यान रखना है। ये अनुलोम प्रतिलोम विवाह क्या थे कि ब्राह्मण जो है, अनुलोम विवाह जो होता था, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र किसी भी महिला से शादी कर सकता है, वो संतान पैदा कर सकता है। इससे क्या होगा? इससे शुद्धिकरण होगा। मगर प्रतिलोम विवाह क्या है कि यदि कोई नीचे जैसे कोई शूद्र है वो ब्राह्मण की महिला से शादी कर ले तो शुद्ध नस्ल नहीं होती, वो अशुद्ध नस्ल पैदा हो जाती है। और जो अशुद्ध नस्ल पैदा होती है, इसे चंडाल पैदा होता है। तो इस तरीके से जो अलग-अलग वर्णों के रक्त संबंध से जो नई नस्लें पैदा हुई उस उनको इन्होंने अलग-अलग जाति कहा। तो इसलिए अनुलोम विवाह में ब्राह्मण सबसे विवाह कर सकता, ये प्रचलित था, ये इलाउ था समाज में, पूरी आर्य संस्कृति में। मगर शूद्र बाकी के लोगों से विवाह नहीं कर सकता, उसको भयंकर दंड था। प्रतिलोम विवाह जो थे वो इलाउ नहीं थे। फिर भी कुछ प्रतिलोम विवाह हुए, जो प्रतिलोम विवाह हुए उन्हीं से ये अलग-अलग तरीके की जातियां पैदा हुई। मनुस्मृति का फोल्डर है मेरे प्ले लिस्ट में, उसके अंदर 10 11 9 10 11 तीन वीडियो हैं, उसके 2-3 वीडियो आप विस्तार से सुन लेंगे तो पूरा समझ जाएंगे। इसलिए इस रक्त का जाति का संबंध को हमको ध्यान रखना है। तो ये जाति दो तरीके की है, एक तो कर्म आधारित जाति अलग है जो वर्ण व्यवस्था के हिसाब से पैदा हुई, दूसरा रक्त संबंध वाली जाति अलग है।
इसलिए आप देखेंगे कि जो ब्राह्मण हैं वो बहुत ही उस तरीके से मतलब जस्टिफाई करके कहते हैं कि दिमागी रूप से जो शूद्र है वो बुद्धि, उसके अंदर बुद्धि हो ही नहीं सकती, बुद्धि हो ही नहीं सकती। वो क्यों कहते हैं? वो रक्त संबंध की जो थ्योरी इससे कहते हैं कि उसके अंदर ब्राह्मण जो है, जो जो आर्यों का शुद्ध रक्त है वो तो है ही नहीं है उसके अंदर। आर्यों की संस्कृति में नस्ल जो है पुरुष तय करता है, यानी पुरुष का वीर्य जो है नस्ल पैदा करता है, तो उसके जो गुण हैं वो सबको इस रक्त संबंध से जोड़ते हैं। इतना काफ़ी है, ये बहुत बड़ा टॉपिक है, अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, कभी हम विस्तारित चर्चा करेंगे। आगे लिखते हैं कि इस, इस सतत प्रवाह ने हमारी जाति गंगा को विस्तार, गार्वीय और संपन्नता प्रदान की है। अब यह संकट नहीं रह गया कि यह गंगा किसी बीहड़ या मरुधरा में लुप्त होकर समाप्त हो जाएगी, यानी रक्त आधारित जाति व्यवस्था है ये कभी समाप्त नहीं होगी। इस भांति पूर्व की अपेक्षा भी अधिक शुद्धता और वेग सहित यह सरता अखंड रूप से प्रभावित हो रही। मतलब पहले से जो शुद्धता थी वो आज जो जातियों के अंदर विवाह संबंध, विवाह संबंध इसी विचार का हिस्सा है। जाति में विवाह, गोत्रों में विवाह, ये जो पूरा स्ट्रक्चर है इसी रक्त संबंध को, रक्त को अशुद्ध ना हो जाए, इसलिए इस रक्त की शुद्धता अलग-अलग रक्तों को मेंटेन करने के लिए, जैसे जो अलग-अलग जातियां पैदा हुई उन जातियों को विवाह उन्हीं जातियों में, इसलिए उनके रक्त संबंध बदले नहीं। ये बहुत बड़ा एक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं और एक रक्त संबंध अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है जिसको हमको साथी समझना है। वो इसमें उस सारी चीज़ों को सावरकर स्वीकारते हैं और इसमें समाहित करते हैं दर्शन में। नंबर निन्यानवे में वो हिंदुत्व की परिभाषा को समझाते हैं। हिंदू शब्द से ही हिंदुत्व और हिंदू धर्म दोनों शब्दों का उद्भव हुआ है। हिंदुत्व की जो उन्होंने छतरी बनाई थी वो मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं, मगर इसको उन्होंने 104 और 105 पेज पर लिखा है, इसको मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं। यह समीकरण वैदिक है तो अवैदिक भी है, वस्तुतः इन दोनों का ही समागम है। अथवा यह कह लीजिए कि यह प्रत्येक धर्म का अनुभव सिद्ध शास्त्र है और इसी का नाम हिंदू धर्म है। वैदिक, सनातनी, बौद्ध, जैन और सिख आदि सभी मत मतांतरों का एकीकरण करने के उपरांत जो सत्य और निर्णायक तत्व उद्भूत हुए हैं, उन्हीं सब तत्वों की सत्यता को हिंदू धर्म की पावन संज्ञा प्राप्त हुई है। जितने भी धर्म सिद्धांत और धार्मिक संप्रदाय सप्त सिंधु नाम से सुविख्यात इस भूखंड में तथा सभी विराट सिंधु स्थान अथवा हिंदू स्थान में उत्पन्न हुए, उन सबका अंतर्भाव हिंदू धर्म में ही होता है और वे सभी धर्म और मत मतांतर हिंदू धर्म के ही अविभाज्य अंग प्रत्यंग हैं। इससे यह सुस्पष्ट हो जाता है कि वैदिक धर्म अथवा सनातन धर्म हिंदू धर्म के अंतर्गत ही अन्य संप्रदायों के तुल्य संप्रदाय मात्र ही है। फिर इन संप्रदायों के अनुयायी की संख्या चाहे कितनी भी शामिल क्यों न हो। एक एक सौ छह पेज पर हिंदू होने का लक्षण बताते हैं वो। हिंदू होने का सर्वप्रधान लक्षण यह है कि वह व्यक्ति इस आसक्ति सिंधु पर्यंत विस्तीर्ण भूखंड को अपनी मातृभूमि और पितृभूमि के रूप में मान्यता देता हो। उसी के ऋषियों और पूर्वजों की भूमि को यही हो। जिन धर्म संप्रदायों को हम वैदिक अथवा अवैदिक हिंदू धर्म की संज्ञा देते हैं, वे सभी धर्म संप्रदाय उनके प्रवर्तक तथा उनके द्वारा दिखाए गए पंथ के सभी अनुगामी भी इस धरती माता की संतान हैं। हिंदू धर्म के सभी पक्षों और संप्रदायों के लिए यह सिंधु स्थान ही दिव्य धरा है। इस भूमि में उन्होंने ईश्वरीय ज्ञान की उपलब्धि की है। इस भूमि के मानवीय मन से वे इसी पंथ संप्रदाय अंकुरित हुए हैं। हिंदुत्व का द्वितीय लक्षण यह है कि प्रत्येक हिंदू अपने को प्राचीन सिंधुओं और उनसे उत्पन्न हुई हिंदू जाति का वंशज कहें, जो मैं बार बार कह रहा हूँ, और उनके पावन रक्त अपनी धमनियों में प्रभावित होने का, होने की सगर्व घोषणा करें। उनका मतलब आर्यों का। आर्यों का रक्त हमारी धमनियों में है, इसकी साहर्ष घोषणा करें कि हम आर्यों की ही संतानें हैं। अपने आप को हिंदू माता पिता की संतानें समझें। आगे पुण्यभूमि की परिभाषा को समझाते हैं। उसी से उसे जीवन शक्ति उपलब्ध हुई है। पेज नंबर 107। उसी से वे विकसित हुए हैं। इसी भांति प्रत्येक हिंदू का धर्म उसकी इस जन्मभूमि से इतना अभिन्न प्राण है कि इस भूमि की यह भूमि प्रत्येक हिंदू की दृष्टि में उसकी पितृभूमि ही ना होकर पुण्यभूमि भी है। असिंधु सिंधु पर्वत यह हमारा देश, यह सिंधु स्थान हमारी पुण्य भूमि है, जो मैंने आपको तीनों थ्योरियां समझाई हैं। इसका कारण है कि इसी भूमि में हमारे धर्म प्रवर्तकों का जन्म ग्रहण किया, जो इसी भूमि में हमारे वे ऋषि उत्पन्न हुए थे जिन्होंने वेद मंत्रों का सर्वप्रथम सुना था, वेद मंत्रों को सर्वप्रथम सुना था। इन वैदिक ऋषियों ने ऋषि दयानंद से लेकर महावीर, बुद्ध, नानक, गोविंद, बंदा बैरागी, चंद्रधर, चेतन, स्वामी रामदास, राम मोहन राय तक सभी महापुरुष यही इसी देश की जन्मभूमि तथा कर्मभूमि है। अब यज्ञ भूमि की भी परिभाषा बताते हैं। पेज नंबर 108 जहाँ कृष्णा सार उपलब्ध है, यही नहीं अपितु कश्मीर से कन्याकुमारी पर्यंत या संपूर्ण भारत भूमि ही यज्ञ भूमि है। जननी जन्म भूमि तेरा कड़कड़ ही यज्ञ भूमि बन गया है। अतः ये भारत भूमि, सिंधु भूमि तो प्रत्येक हिंदू जन की पितृभूमि है। पेज नंबर 108 और 109 पर जो हिंद, जो मुसलमानों और ईसाइयों का बारे में उन्होंने लिखा है कि ये हमारे देश के हिस्से क्यों नहीं है या ये Hindutva की छतरी के नीचे क्यों नहीं आते हैं, उसका क्या कारण बताया, वो इस दोनों पेजों पर लिखते हैं। मैं पढ़कर सुना रहा हूँ आपको। अतः ऐसे मुसलमान अथवा ईसाई जिन्हें बलात् धर्मयुक्त कर पर, पर धर्म धरा धर्मावलंबी होने पर विवश किया है, अन्य हिंदुओं के समान ही यह उनकी मातृभूमि और पितृभूमि है। यानी मुसलमानों का ईसाई जो बने हैं यहाँ पे, उनकी मातृभूमि और पितृभूमि यही है। वे हिंदू संस्कृति के अधिकांश लक्षणों को अब भी मानते हैं। अनेक, उनके अनेक व्यवहार, शास्त्र, भाषा, रीति रिवाज ही नहीं अपितु इतिहास और लौकिक संस्कार भी हिंदुओं से मिलते जुलते हैं। किंतु हमने पुण्यभूमि की जो परिभाषा दी है उसके अंतर्गत उपरोक्त श्रेणी के मुसलमानों ईसाइयों की पुण्यभूमि भी यह भारत वसुंधरा नहीं हो सकती और इस कारण उन्हें हिंदू के नाम से संबोधित नहीं किया जा सकता। अन्य हिंदुओं के समान हिंदू स्थान उनकी भी मातृभूमि और पितृभूमि तो है, किंतु पुण्यभूमि नहीं है। उनकी पुण्यभूमि तो यहाँ से बहुत दूर स्थित अरब और फिलिस्तीन में है। जो मैंने आपको समझाया कि इस पूरे सावरकर के दर्शन का तीन ही थ्योरी है, मातृभूमि, पितृभूमि, पुण्यभूमि। और ये Hindutva के दर्शन में तीनों थ्योरी जो भारतीय दर्शन के लोग हैं सारे लोग पूरी करते हैं, इसलिए वो Hindutva की छतरी के नीचे हैं। बाकी जो पुण्यभूमि है, जो हमारे देश के लोग ईसाई और मुसलमान बन गए हैं, वो हैं हैं के उनके पिता भी पितृभूमि और उनका मातृभूमि यही है, मगर पुण्यभूमि नहीं है। पुण्यभूमि का मतलब अर्थ ये है कि उनके जो देवता हैं, उनके जो भगवान हैं, उनके जो धर्म के प्रवर्तक हैं, जैसे मुसलमानों का मोहम्मद पैगंबर, ईसाइयों का ईसा मसीह, ये दोनों इस भारत भूमि की पुण्यभूमि पर पैदा नहीं हुए हैं। इस कारण से इनको हिंदू राष्ट्र की छतरी के अंदर नहीं लाया जा सकता, हिंदू राष्ट्र का हिस्सा नहीं बनाया जा सकता। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जिसको ध्यान, इसी ताकत से उन्होंने की कहा था, सावरकर ने भी और गोलवलकर ने भी, कि मुसलमानों को और ईसाइयों को हिंदू राष्ट्र का या हमारे राष्ट्र का हिस्सा हम नहीं बना सकते।
यही कारण था कि यहीं से हिंदू मुसलमान पाकिस्तान का नींव डला था। ये बहुत ही ऐतिहासिक तथ्य है जिसको ध्यान रखना। यही थ्योरी का कारण था कि देश का बंटवारा हुआ और यही समझ था। आज भी आरएसएस का समझ है, इसलिए आरएसएस अभी भी मुसलमानों को और ईसाइयों को किसी भी तरीके से टारगेट करता है। एनआरसी, सीएए, जिसमें सब जगह देखेंगे आप मुसलमान नहीं होंगे, तीन सौ सत्तर उन्होंने मुसलमानों को ईसाइयों को टारगेट किया हुआ है। और इस पूरे दर्शन में आप देखेंगे सावरकर का जो दर्शन है उसमें कम्युनिस्ट नहीं है, कम्युनिस्ट नहीं, कितनी ऐतिहासिक बात। इस समय कम्युनिस्टों का जो प्रभाव उस रूप में नहीं था, तो इसलिए हम बताते हैं कि जो भी लेखक होता है अपने समय काल की चीज़ों को जोड़ता है। कम्युनिस्टों को गोलवलकर ने जोड़ा। उनकी किताबों में अभी आपको विचार नवनीत में आंतरिक संकट में तीन लोग आ गए फिर, मुसलमान, ईसाई और कम्युनिस्ट। सावरकर के आंतरिक संकट में कम्युनिस्ट नहीं थे। ऐतिहासिक विकास क्रम है जिसको ध्यान रखना है। 111 पेज पे वो ये आह्वान करते हैं ईसाइयों को और मुसलमानों को कि वापस अपनी नस्ल में आ जाओ, अपनी जाति में आ जाओ। वो लिखते हैं यहाँ जो कुछ उपलब्ध है वह सर्वत्र प्राप्त ना हो सकेगा और जो यहाँ नहीं है वह अन्यथा भी ना मिलेगा। विश्व में जो कुछ भी है वह यहाँ विद्यमान है। तुम तो जाति, वंश, रक्त और संस्कृति सभी दृष्टियों से हिंदू ही हो। तुम्हें हिंसा के हाथ ने ही अपने पितृगृह से बलात् बाहर घसीटा है। तुम्हें तो केवल इतना ही करना होगा कि तुम अपने हृदय की संपूर्ण अनुरक्ति, सकल भक्ति इस वंदनीय माता के श्री चरणों में समर्पित करो और इसे केवल मातृभूमि पितृभूमि मानकर ही नहीं, अपुति अपितु पुण्यभूमि मानकर भी इस इसकी वंदना करो और इस महान हिंदू संघ में पुनः प्रविष्ट हो जाओ। हिंदू जाति नितांत प्रसन्नता सहित तुम्हारा हार्दिक अभिनंदन करेगी। अपने अंतरम के विशुद्ध न्याय का पालन अमृत तुम्हें सहर्ष दान देगी कि आप जो है वापस अपने इसमें आ जाओ। और इस पूरी जो जितनी भी नागरिकता का है, जो भी सिद्धांत आरएसएस के थ्योरी से निकलता है, वो इसी थ्योरी से निकलता है कि भारत के मुसलमान और ईसाइयों को भारत का नागरिक के रूप में तभी स्वीकार किया जाएगा जब वो अपना ये दोनों को छोड़कर, मतलब अपना दोनों धर्मों को छोड़कर हिंदू धर्म में वापस समाहित नहीं हो जाते। तो इस तरीके से वो आह्वान करते हैं इन दोनों नस्लों को हिंदू धर्म में समाहित होने के लिए। पेज नंबर 112 में इसी में समझाते हुए उसी उसी में बोलते हैं वो, ये भी इसको मैं पढ़ देता हूँ, थोड़ा ज़रूरी है ये। इसके साथ ही उस व्यक्ति के लिए यह भी अनिवार्य है कि वह अपनी उपरोक्त बातों के साथ ही साथ इस देश को अपनी पुण्यभूमि, अपने अवतारों, ऋषियों, महर्षियों की अवतार स्थली अवतार स्थली एवं इसके कण कण को तीर्थ स्थली समझता है। अब आगे Hindutva के लक्षण समझाते हैं। Hindutva का लक्षण क्या है? एक राष्ट्र, एक जाति, एक संस्कृति। ये तीन चीजें ध्यान रखना। इसलिए ये जो थ्योरी निकल के आई, जो अभी आज की तारीख में मोदी साहब का है, एक राष्ट्र एक टेक्स्ट, एक राष्ट्र एक फलाना, अब एक राष्ट्र एक भाषा, एक राष्ट्र एक संस्कृति, ठीक है, हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान, ये एक राष्ट्र की परिभाषा के बोधक हैं। तो ये सब चीज़ें जुड़ी हुई हैं, इसी इसी से निकलता है, इसी विचार से। Hindutva के लक्षण में कहते हैं कि एक राष्ट्र, एक जाति और एक संस्कृति, इन सभी लक्षणों को संक्षिप्त में इस भांति प्रस्तुत किया जा सकता है। वही व्यक्ति हिंदू है जो सिंधु स्थान को केवल पितृभूमि ही नहीं अपितु पुण्यभूमि भी स्वीकार करता है। Hindutva के प्रथम दो चरण राष्ट्र और जाति का समावेश पितृभूमि शब्द में होता है और तृतीय लक्षण एक संस्कृति की अभिव्यक्ति पुण्यभूमि शब्द में होती है, क्योंकि संस्कृति ही सब संस्कार समिष्ट हैं, संस्कृति में ही सब संस्कार समिष्ट हैं और ये वही किसी भूमि को पुण्यभूमि का रूप प्रदान करती है। इस तरीके से Hindutva के जो लक्षण हैं उसकी पूरी भाषा, पूरा तत्व इसके अंदर वो लिखते हैं। जो मैंने विस्तार करने का बोला था ना कि ये नस्ली चेतना में समझाया है, अगर आपने वो वीडियो सुना हो, इसमें पेज नंबर 115 पे थोड़ा सा लिखते हैं, उसको आपको समझने में आसानी आएगी कि पितृभू पुण्यभू के रूप में मान्यता देते हो तो मैं हिंदू संस्कृति और पावन रक्त के प्रति अभिमान के भाव विद्यमान है। ये, ये हिंदू राष्ट्र की या हिंदू संस्कृति के लिए बोल रहे हैं। तब तक तुम संसार में निष्कंटक होकर बढ़े चलो, जहां तक तुम्हारी विस्तार करने की इच्छा है विस्तार करो। Hindutva की भौगोलिक भौगोलिक सीमाओं में तो संपूर्ण वसुधा की सीमा समाहित हैं। नस्ली चेतना की थ्योरी होती है, वो युद्ध करते हैं, पूरी दुनिया पे अपना राष्ट्र कायम करने की बात करते हैं, और यही राष्ट्र कायम करने की बात हिटलर ने किया था आर्यों के नाम से। यही नस्ली चेतना की थ्योरी जो आरएसएस की है, ये आरएसएस करता है। वो आरएसएस के जो मूल विद्वान सावरकर हैं, वो भी अपनी इस किताब में इस थ्योरी को सत्य, सत्या, सत्यापित करते हैं। तो ये सारी थ्योरियां जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, मेरे को लग रहा है बिल्कुल स्पष्ट हो जाएंगी आपको सब तरीके से। आखिरी जो पेज है उनका, वो भी मैं एक बहुत एक पैराग्राफ लिखा है, इसको पढ़ के सुना देता हूं तो आपको उसका बहुत चीज़ें क्लियरिटी और आ जाएगी। ये 138 पेज है, एक सौ उनतालीस, ये बिल्कुल आखिरी पेज है दोनों।
तीस करोड़ हिंदू जन जिनकी कर्मभूमि, पितृभूमि, पुण्यभूमि हिंदू स्थान है, जिनका इतिहास भी महान प्रेरक इतिहास है, जो समान रक्त और समान संस्कृति के पावन बंधों में आबद्ध है, भला उनकी ओर वक्र दृष्टि डालने का साहस भी कौन कर सकता है? वे तो विश्व भर को ही अपने समक्ष नतमस्तक होने के लिए विवश कर पाने में सक्षम हैं। एक दिन अवश्य ऐसा आएगा जब मानव जाति इस महान शक्ति के दिव्य रूप का दर्शन करेगी। इसके साथ ही साथ यह भी एक सुनिश्चित तथ्य है कि जब कभी हिंदू जाति उपरोक्त अवस्था को प्राप्त कर लेगी और विश्व को उसके द्वारा प्रस्तुत शर्तों को स्वीकार करने एवं उसके आदेशों को सुनने हेतु तत्पर होना पड़ेगा तो इस महान हिंदू जाति का यह आदेश उस आदेश से भिन्न नहीं होगा जो गीता में उपलब्ध है अथवा जो गौतम बुद्ध के श्रीमुख से उच्चारित हुआ है। जब कोई हिंदू हिंदुत्वता हिंदू हिंदुत्वातीत हो जाता है और उसका हिंदुत्व अथाह और असीम रूप ग्रहण कर लेता है तो भगवान शंकराचार्य के समान ही उसके मुख से भी वाराणसी वेदनी का उच्चारण होने लगता है और उसके समग्र भूमंडल में भी अपनी काशी का विस्तार दिखाई देता है। अथवा संत तुकाराम के समान ही उसकी वाणी से भी यही संगत प्रभावित हो उठता है। मेरा देश संपूर्ण भूमंडल की चतुर्सीमा में ही फैला हुआ है और ये सीमाएँ ही मेरे देश की सीमाएँ हैं। इस पूरे दर्शन की एक बृहदता को समझने की ज़रूरत है, इसलिए मैंने ये सारे तथ्य आपको पहले समझाए और समझाने के बाद फिर पढ़ के सुनाए। अब इसी दर्शन से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की पूरी विचारधारा निकलती है, पूरी उनकी नस्ली चेतना की विचारधारा निकलती है। इसलिए इस पूरी विचारधारा का संबंध उस नस्ली चेतना की विचारधारा के साथ है, जो हम आगे के वीडियो में आपको बहुत अच्छी तरीके से समझा चुके हैं। अब हम आगे गुरु गोलवलकर जो थे उनने इस पूरे थ्योरियों के बारे में आगे कैसे एक्सप्लेन किया, इसके बारे में हम आपको आगे के वीडियो में साथी समझाएंगे। वीडियो को हम यहीं कर ख़त्म करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत सारी जानकारी प्राप्त होगी हुई होगी। इस जो सीरीज है लोकसभा चुनाव की, इसके सारे वीडियो सुने पहले नंबर से, बहुत मज़ा आएगा आपको, बहुत सारा ज्ञान नॉलेज मिलेगा आपको। हमारी छः किताबें पब्लिश हुई हैं जिसको हम आ, आ, हर वीडियो में बता रहे हैं। राजनीति, राज करने की नीति, विचारधाराएं, संगठन आत्म आलोचनात्मक सिद्धांत, वैचारिक एकता का आधार, बहुजन और वामपंथ, किस कृषि और किसान, इतिहास और चुनौतियाँ, ट्रेड यूनियन आंदोलन, इतिहास और चुनौतियाँ, ये दो किताबें अभी छपने वाली हैं और निरंतर हम नई नई किताबें लिख रहे हैं। तो हमारे वीडियो भी सुनें और किताबें भी खरीदें, किताबें भी खरीद करके पढ़ें ताकि आपको सारी जानकारी अच्छी तरीके से हो सके। तो धन्यवाद साथी, बहुत बहुत धन्यवाद। अब इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करवाने में सहयोग करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you, thanks.